नमस्कार दोस्तों, मैं आलोक सिंह आपका अपने YouTube channel GYANGANGA ALOK पर हार्दिक स्वागत करता हूं। जैसा कि आप सभी को विदित है कि RAJKAJ पर ई फाइलिंग की प्रक्रिया प्रारंभ हो चुकी है, सभी विभागों में लागू हो चुकी है। इसी के साथ अपेक्षा है कि अब सभी विभाग, सभी कार्यालय अपनी समस्त प्रकार की डाकों को ऑनलाइन राजकाज पोर्टल के माध्यम से प्रेषित करेंगे। इससे पहले के वीडियो में मैंने आपको e file को क्रिएट करने की प्रक्रिया की संपूर्ण जानकारी दी थी। आज हम दूसरे टॉपिक पर बात करेंगे, जिसके अंतर्गत हम राजकाज पर ऑनलाइन डाक प्रबंधन कैसे किया जाएगा उसकी संपूर्ण प्रक्रिया को इस वीडियो में हम समझेंगे। इस संदर्भ में अभी एक आदेश जारी हुआ है। आदेश क्या है मैं आपको बता देता हूँ। ये है वो आदेश जो कि राजस्थान सरकार प्रशासनिक सुधार एवं समन्वय विभाग द्वारा जारी किया गया है 16 फरवरी 2023 को। इसमें ऊपर का जो ये पैराग्राफ है, इसमें ई फाइलिंग के संदर्भ में जो दिशा निर्देश जारी किए गए उसके बारे में बताया गया है। लेकिन नीचे के पैराग्राफ में कहा गया है कि इसी क्रम में दिशा निर्देश जारी किए जाते हैं कि अग्रेषित की जाने वाली समस्त प्रकार की डाक राजकाज पोर्टल के माध्यम से ऑनलाइन भिजवाने का कार्य किया जाना है। यानी अब भविष्य में जितने भी डाक होंगी वो ऑनलाइन माध्यम से भिजवाई जाएंगी, ऑफलाइन माध्यम से प्रेषित की गई डाक को स्वीकार नहीं किया जाएगा। और ऑनलाइन माध्यम से भेजी गई डाक पर आपको इस प्रकार से सिग्नेचर किए हुए मिले होने चाहिए, डिजिटल सिग्नेचर, और नीचे उस फाइल की संपूर्ण जानकारी एक क्यूआर कोड के अंदर समाहित हो। जैसे आप इसको स्कैन करेंगे आपको वो डाक के बारे में संपूर्ण जानकारी मिल जाएगी। इस प्रक्रिया को मैं आपको इस वीडियो में समझाऊंगा। चलिए वीडियो को प्रारंभ करते हैं। कार्यालयों में डाक प्रबंधन के लिए अब तक की जो प्रक्रिया चल रही थी मैं आपको उसके बारे में थोड़ा सा बता दूं कि यहाँ पर आप देख रहे हैं कि ये बाहर से कोई शख्स डाक को लेकर आया है कार्यालय में, यानी डाकिया इसको हम बोल सकते हैं। ये पहले स्टेप में डाकिया डाक लेके आता था, उस डाक को हम डाक के फोल्डर में कार्यालय में इंसर्ट कर देते थे। फिर इस डाक के फोल्डर पर कार्य करने का कार्य यानी छटनी करने का कार्य किसी कार्मिक द्वारा किया जाता था। तीसरे नंबर पर छटनी करने के बाद में अलग-अलग विभागों की डाक को अलग-अलग रिसिप्ट में भेज दिया जाता था इस व्यक्ति के द्वारा, और रिसिप्ट में एंट्री होने के बाद में जिस विभाग से संबंधित DAK थी उस विभाग से संबंधित अधिकारियों को समस्त DAK एक एक करके भेज दी जाती थी। तो ये प्रक्रिया अभी तक चलती थी। अब इस प्रक्रिया को ऑनलाइन मोड में कैसे किया जाएगा, आइए इस वीडियो में हम जानकारी प्राप्त करेंगे। इसके लिए पहले आपको राज गूगल में सर्च करना है राजकाज। राजकाज को जैसे सर्च करेंगे पहला जो लिंक आता है उस पर आपको क्लिक करना है। इस लिंक पर क्लिक करते ही आप इस प्रकार के डैशबोर्ड पर पहुंच जाएंगे, जहां पर आपको लॉगिन का ऑप्शन दिखाई देगा। यहां पर आप लॉगिन बटन को जैसे प्रेस करेंगे वहां आपसे आईडी पासवर्ड कैप्चा कोड इंसर्ट करके आपको लॉगिन कर लेना है। लॉगिन करने के बाद आप अपने राजकाज ई ऑफिस के डैशबोर्ड पर पहुंच जाएंगे। यहाँ आपको डैशबोर्ड को जिस प्रकार से दिखाई देगा। जब मैंने ई फाइलिंग की प्रक्रिया को समझाया था तो भी मैंने आपको बताया था, यहाँ जो यूटिलिटी का ऑप्शन है उस पर आपको क्लिक करना है। यूटिलिटी के ऑप्शन को जब क्लिक करेंगे तो जब हमने e file creat की थी तो क्रिएट फाइल पर क्लिक किया था, लेकिन यहाँ पर डाक प्रबंधन में इनिशिएट डाक नाम का आपको ऑप्शन दिखाई देगा, उस पर आपको क्लिक करना है। जैसे आप उस पर क्लिक करेंगे एक नया फॉर्म आपके सामने ओपन होगा, जिसमें इनवर्ड टाइप में यानी डाक कहाँ कैसे आई है उसमें तीन ऑप्शन दिखाई देंगे, क्विक इनवर्ड, डिटेल इनवर्ड और कॉन्फिडेंशियल। हमें पहली बार कोई डाक क्रिएट करनी है तो सबसे पहले हम क्विक इनवर्ड को सेलेक्ट करेंगे और नीचे आपको आपका पद और विभाग का नाम स्वतः दिखाई देगा। अब जो डाक आई है उसके संदर्भ में यहाँ पर जानकारी मांगी गई है कि सेंडर टाइप कौन है, यानी आपको डाक किसने भेजी है, कहाँ से आई है। तो यहाँ पॉपअप में तीन प्र-, चार प्रकार के ऑप्शन दिखाई देंगे। किसी कंपनी से आई है, गवर्नमेंट ऑफ इंडिया से आई है, गवर्नमेंट ऑफ राजस्थान से आई है, अदर अदर स्टेट से आई है। तो मेरे पास जो भी डाक आई है उसको मैं सेलेक्ट कर लूँगा। आपके यहाँ जो लागू हो वो आप सेलेक्ट कर लें। मेरे पास ये डाक राजस्थान सरकार से आई है। अब आपके सामने सेंडर अवेलेबल इन राजकाज के नाम से दो रेडियो बटन दिखाई दे रहे हैं, यस और नो। ये आपसे पूछ रहा है कि क्या जहाँ से डाक आई है उनका डाटा राजकाज पर उपलब्ध है अथवा नहीं है। यदि आपको पता है उपलब्ध है तो आप यस सेलेक्ट कर सकते हैं, अन्यथा नो कर दें। अब नीचे आते हैं तो डिपार्टमेंट ऑफिस यानी जहाँ से वो डाक आई है उसके संदर्भ में आपको यहाँ पर सर्च करना है। तो सर्च करने के लिए आप जहाँ का ऑफिस है उसके तीन अक्षर या चार अक्षर जो भी आप टाइप करना चाहें टाइप कर दें। मेरे यहाँ पर सी बी ऑफिस सांभर लेक से आई है तो मैं से सांभर टाइप कर देता हूँ। टाइप करने के बाद जैसे ही बाहर क्लिक करूँगा सर्चिंग की प्रक्रिया प्रारंभ हो जाएगी और इस प्रकार से आपको सांभर के ऑफिस सारे दिखाई देने लग जाएंगे। उसमें से आपको ब्लॉक ऑफिस यानी सी बी ऑफिस को सेलेक्ट कर लेना है, जहां पर भी आपको दिखाई दे। मैं सर्च कर रहा हूं, देखिए ये आ गया और उसके बाद में सेंडर नेम, सेंडर नेम में अगर नेम पता है तो ठीक है, अन्यथा इसको आप खाली छोड़ सकते हैं। और यहाँ पर डेजिग्नेशन में सर्च कर लें आप सी बी ई ओ, आपको वो डेजिग्नेशन सर्च करना है जहाँ से आपकी डाक आई है। सर्च करने के बाद सर्च बटन को जब क्लिक करेंगे तो ये डेजिग्नेशन को सर्च करेगा। लेंस के बटन पर जब क्लिक करेंगे तो सर्चिंग की प्रक्रिया प्रारंभ हो गई है और एक नया बॉक्स ओपन होगा आपके सामने, उसमें से सर्च कीजिए आप chief block block education officer, अपने आप आ गया। इस पर आपको सेलेक्ट कर लेना है, ओके के बटन को प्रेस कर देना है। यहाँ पर वो डाक जहाँ से आई है उसका रेफरेंस नंबर डला होगा, यानी डाक पर नंबर डला होगा, वो नंबर आपको यहाँ पर इंसर्ट करना है। चलिए मैं आपको पहले डाक दिखा देता हूँ। ये है वो डाक जो आई है ब्लॉक शिक्षा अधिकारी कार्यालय से, जिसमें क्रमांक डला हुआ है, रेफरेंस नंबर डला हुआ है। इसी रेफरेंस नंबर को हमें वहाँ डालना है और ये तिथि वहाँ पर आपको इंसर्ट करनी है। आप देख लीजिए गौर से। अब हम इस डाक को का जो रेफरेंस नंबर है वो यहाँ पर इंसर्ट कर चुके हैं, मैंने कर दिया है। ये देखिए आपको दिखाई दे रहा है, वही रेफरेंस नंबर है यहाँ पर। और वो तिथि यानी जिस तिथि को ये डाक हमारे पास आई है उस तिथि को यहाँ से हम सेलेक्ट कर लेंगे। तो यहाँ 24 तारीख को ये डाक हमारे पास आई है, 24 फरवरी को हमने सेलेक्ट कर लिया है। मैं आपको दिखा देता हूँ, 24 फरवरी को डाक आई हुई है। अब डायरी डेट यानी हम इस डाक पर कार्रवाई कब कर रहे हैं उसके संदर्भ में यहाँ पर डेट आ चुकी है। और यहाँ पर उस डाक से संबंधित विवरण यानी डाक किस संदर्भ में आई है तो उसका विवरण आप 2000 शब्दों में लिख सकते हैं। मैं यहाँ पर लिख देता हूँ, मैंने डाक का संदर्भ लिख दिया है, डिस्क्रिप्शन लिख दिया है। यहाँ पर आपको दिखाई दे रहा है कि जो डाक आई है विद्यालय सहायक की एम्प्लॉय आईडी जनरेट करने के बारे में है और पे मैनेजर का डाटा जनरेट करने के बारे में। अब नीचे आते हैं तो यहाँ नीचे आपको रेफरेंस डाक यानी उस डाक का संदर्भ देना होगा, तो यहाँ पर इसको आप नो ही रहने दें। उसके नीचे आपको अटैच फाइल का ऑप्शन दिखाई देता है। अटैच फाइल के ऑप्शन पर जब आप क्लिक करेंगे तो फाइल को अटैच करना होगा। यहाँ पर कौन सी फाइल अटैच करनी है मैं आपको बता देता हूँ। आपके पास आपके कार्यालय में जो डाक आई है इस कार्यालय से, उसके एवज में आपने जो सूचना तैयार की है वो प्रपत्र यहाँ पर अपलोड करना है। चाहे तो आपको आप इस कार्यालय से प्राप्त डाक को भी उसके साथ अटैच कर सकते हैं।
मैं पहले आपको इस कार्यालय से यानी सीबीओ ऑफिस से जो हमें DAK प्राप्त हुई थी उसको दिखा देता हूं और उसके आधार पर हमने जो सूचना तैयार की है वो भी मैं आपको दिखा देता हूं। उसके बाद दोनों को मर्ज करके हम यहाँ पर अपलोड करेंगे। ये रही वो DAK जो हमें सीबीओ ऑफिस से प्राप्त हुई थी, जिसमें लिखा गया था कि विद्यालय सहायक के मानदेय भुगतान हेतु आपको आईडी जनरेट करनी है और आईडी जनरेट करके आपको इस प्रारूप में दो दिवस के अंदर भिजवानी है। तो हमने आईडी जनरेट कर दी है। आईडी जनरेट करने के बाद वो प्रारूप इस प्रारूप में भिजवाने के लिए कहा गया है, तो हमने वो प्रारूप भी तैयार कर दिया है जो आपको यहाँ दिखाई दे रहा है। इन दोनों फाइलों को हमने मर्ज कर दिया है। मर्ज करने के बाद हम इस फाइल को अब अटैच करेंगे, अपलोड करेंगे। चलिए हम अपलोड करते हैं। यहाँ पर अटैच फाइल पर जाते हैं। अटैच फाइल पर जाने के बाद में ब्राउज ऑप्शन पर जाएंगे। ब्राउज ऑप्शन पर जाने के बाद में जहाँ पर वो फाइल स्टोर है वहाँ से उस फाइल को हम अटैच कर देंगे। ओपन किया हमने। ओपन करने के बाद अपलोड होने की क्रिया प्रारंभ हो जाएगी और अपलोड बटन पर जैसे ही प्रेस करेंगे वो फाइल अपलोड होकर यहाँ पर आपको दिखाई देने लग जाएगी। अब आप देख रहे हैं यहाँ पर कई ऑप्शन दिखाई दे रहे हैं, save, save new, cancel, reset, send and send new. Save का ऑप्शन आप प्रेस करेंगे। सेव न्यू का मतलब है आप इस फाइल को सेव करने के बाद नई DAK जनरेट करना चाहते हैं। कैंसिल और रीसेट का अर्थ है कि आपने जो कार्य किया है उसको आप कैंसिल करना चाहते हैं। अभी आप यहाँ पर सेव बटन को प्रेस कर दें। जैसे आप सेव बटन को प्रेस करेंगे आपकी DAK क्रिएट हो जाएगी। ये हम सेव कर रहे हैं। ये देखिए DAK क्रिएट हो चुकी है। ये जो DAK है आपको यहाँ पर दिखाई दे रही है हाइपरलिंक इसका, और इसके बारे में जो डिटेल है कि मुख्य ब्लॉक शिक्षा अधिकारी से प्राप्त हुई, सेकेंडरी एजुकेशन डिपार्टमेंट की है, किसने क्रिएट की है और अभी इन्होंने रीड की है या नहीं की है, अभी रीड नहीं की है, यहाँ पर ऑप्शन आ रहा है। इस फाइल को देखने के लिए आपको जाना होगा इनबॉक्स के अंदर। इनबॉक्स में जब जाएंगे तो यहाँ पर DAK सेक्शन में आप जाएंगे तो ये फाइल आपको यहाँ पर दिखाई देने लग जाएगी। आप जैसे ही चेकबॉक्स पर क्लिक करके इस फाइल को ओपन करेंगे, यहाँ पर जो रीड ऑन का टाइम आ रहा है वो शो करने लग जाएगा कि कब इसको, इस फाइल को रीड किया गया। चलिए हम यहाँ पर इसको रीड करते हैं। रीड करेंगे तो जो आपने फाइल अपलोड की थी वो आपको यहाँ दिखाई देने लग जाएगी। ये देखिए हमने ये फाइल जनरेट की है और उस चाही गई सूचना का प्रपत्र यहाँ अपलोड कर दिया हमने। और यहाँ पर आप देख रहे हैं कि DAK नंबर आ गया, किसके द्वारा तैयार की गई है, कहाँ भेजी जा रही है, ये सब डिटेल यहाँ पर आपको दिखाई देगी। नीचे यहाँ पर बारकोड उस DAK का आपको दिखाई देगा जिसको आप डाउनलोड कर सकते हैं।
अब यहाँ आपको एक ऑप्शन और दिखाई देता है समरी का। समरी में आपको पता चलेगा कि DAK कहाँ से क्रिएट हुई है, किसके द्वारा क्रिएट हुई है, कब क्रिएट हुई है, ये सारी सूचना यहाँ पर आपको दिखाई देगी। यहाँ से आप DAK को ट्रैक कर सकते हैं। अब हमने प्रपत्र तैयार कर लिया। अब डिजिटल साइन करने के लिए इस DAK को हमें भेजना है। उससे पहले यहाँ पर एक ऑप्शन होता है नोटिंग का। यदि आप उस पर कोई नोटिंग डालना चाहते हैं तो आप डाल सकते हैं। हमने जो वहाँ पर रेफरेंस दिया था वो यहाँ पर आपको वैसे भी मिलेगा। और ये देखिए नोटिंग का प्रपत्र यहाँ दिखाई दे रहा है। हमने ये सब नोटिंग की हुई है। अब नोटिंग करने के बाद में हम इस नोटिंग वाले पेज को अब क्लोज कर देते हैं। क्लोज करके वापस अपने मूल स्थान पर आ जाते हैं, जहाँ से हमें इस DAK को हमारे उच्चाधिकारी के पास में भेजना है। उससे पहले उच्चाधिकारी के द्वारा कोई e file creat की गई होगी। उस e file में इस DAK को अटैच करके हम डिजिटल सिग्नेचर करेंगे। तो हम इस फाइल को भेज रहे हैं उच्चाधिकारी को। सेंड टू एनी वन पर क्लिक करेंगे, आपकी प्रेफर्ड लिस्ट ओपन हो जाएगी। और यदि नहीं है तो आप प्रेफर्ड लिस्ट में उस एम्प्लॉय को सर्च कर सकते हैं जिसको आपको ये भेजना है। यहाँ एम्प्लॉय आईडी लिखकर जब सर्च करेंगे तो यहाँ पर आपको वो दिखाई देगा और उसको आप एक बार प्रेफर्ड लिस्ट में सेव कर लें, जैसे हमने पहले किया हुआ है। मैं डायरेक्ट आपको यहाँ पर प्रेफर्ड लिस्ट में से एम्प्लॉय को सर्च करके उनके पास इस फाइल को सेंड कर रहा हूँ ताकि इस पर आगे की कार्रवाई हो सके। ये हमने सेंड कर दिया और अब ये फाइल उनके इनबॉक्स में दिखाई देगी। उनके इनबॉक्स में जब आप जाकर चेक करेंगे तो आपको फाइल वहाँ पर ओपन दिखाई देगी। हमने उनका इनबॉक्स खोल लिया है। इनबॉक्स में जाने के बाद में आप DAK सेक्शन पर जाएंगे तो वो फाइल आपको अब यहाँ पर दिखाई दे रही है जो भी हमने भेजी है। इस फाइल को ओपन करके चेक कर लेंगे। चेक करने के बाद में आप इस फाइल को किसी e file के साथ अटैच करके जहां इसको आपको सेंड करना है उस पर डिजिटल साइन करके भेज सकते हैं। डिजिटल साइन करने के लिए आपको इसको e file से अटैच करना होगा, अन्यथा इस पर डिजिटल साइन नहीं होंगे। तो डिजिटल साइन करने से पहले e file कैसे क्रिएट करेंगे उसकी प्रक्रिया मैंने आपको पिछले वीडियो में बता दी है और वहीं पर आपको डिजिटल साइन की प्रक्रिया भी समझा दी थी। यदि आपने वो वीडियो नहीं देखा है तो आप जाकर देख सकते हैं। इस फाइल को आप e file के साथ कैसे अटैच करेंगे वो प्रक्रिया भी मैंने आपको वहाँ पर समझाई हुई है। आशा करता हूँ ये वीडियो आपके लिए उपयोगी साबित होगा और इस प्रकार से आप DAK को क्रिएट कर पाएंगे, DAK को हैंडल कर पाएंगे, DAK पर डिजिटल सिग्नेचर कर पाएंगे। धन्यवाद।